अगर तबीयत खराब हो तो आप सीधे मुंह उठाकर अस्पताल में मत जाइएगा, बल्कि सरकार ने पांच प्रतिशत का जो GST लगाया है उसका इंतजाम पहले कीजिएगा और फिर अस्पताल पहुंचिएगा। सरकार ना आपको बिना टैक्स के खाने देगी और ना सरकार आपको बिना टैक्स का अपना इलाज कराने देगी। शायद ही किसी ने सोचा होगा कि जिस अस्पताल के बेड पर लेटकर आप गुहार लगाते हैं कि जिंदगी सुरक्षित हो जाए, जिंदगी बच जाए, अब उस अस्पताल के बेड पर लेटे रहने के लिए भी सरकार को GST देना होगा। बल्कि इसके पहले अस्पताल के बेड पर लेटने का तो कम से कम GST नहीं ही लगता था, लेकिन शायद सरकार को लगता है कि सबकी कमाई कई गुनी बढ़ गई है और किसानों की कमाई तो मान लेनी चाहिए कि कम से कम चार पांच गुनी बढ़ गई है। अब जब आपकी कमाई इतनी ज्यादा हो गई है तो सरकार ने सोचा कि अगर थोड़ा बहुत टैक्स ले ही लिया जाएगा तो क्या घट जाएगा। और यह भी मोदी जी का एक मास्टर स्ट्रोक हो सकता है जिसका अंदाजा फिलहाल हमें ना हो, लेकिन भविष्य में जरूर होगा। भोजपुरी में एक गाना है, भाजपा के ही सांसद है निरहुआ, उनका गाना है कि दस लाख बाबू तोहर मांगे ले दहेजवा, ऊपर से GST जोड़ के। अब हमें लगता है कि बस दहेज ही GST मुक्त है, तो हमारे ख्याल से मोदी जी को दहेज लेने वालों के बारे में थोड़ा बहुत विचार कर ही लेना चाहिए। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर।
अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के साथ, जो है ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ
कजारिया। देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं।
और जहां मिलती है सभी प्रकार के Indian and imported granite, marble, sanitary एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकर्षक संग्रह।
माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड मतलब a complete floor solutions.
New zero mile Dadar road Muzaffarpur. Call double nine three four seven five three triple one.
निरहुआ को चाहिए कि नरेंद्र मोदी के पास जाकर उनको बताएं कि साहब हमारे यहां अभी भी दहेज लिया जाता है और अगर दहेज पर GST लगाने का कोई नियम लग जाए तब सरकार का खजाना एक लगन में ही एकदम फुल हो जाएगा। लगन मतलब कि शादी विवाह वाला सीजन, जब लोगों का शादी विवाह होता है। अब आते हैं काम की खबर पर। भगवान ना करे, लेकिन जब भी अस्पताल में आपका कोई करीबी जाकर भर्ती होता है और उसको अस्पताल में कुछ दिन गुजारना पड़ता है, तब अस्पताल वाला हर दिन कमरे का किराया लेता है। और यहां पर सुनिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या फिर कह लीजिए कि केंद्र वाली सरकार की असीम कृपा से अब जो नॉन आईसीयू कमरा है, मतलब कि जिस कमरे में आईसीयू नहीं है, उसका किराया प्रतिदिन जिसका पांच हजार से ज्यादा है, उसका पैसा देते समय आपको पांच फीसदी GST का भी भुगतान अपने जेब से करना पड़ेगा। आप एकदम ठीक सुन रहे हैं कि अस्पताल के कमरे के बेड पर जब कोई बीमार व्यक्ति पड़ा रहेगा और उसका परिजन पैसा देने जाएगा, तब अस्पताल वाला कहेगा कि अब पांच परसेंट GST जोड़ कर दीजिए, क्योंकि सरकार का नया नियम आ गया है।
अब आपको हम थोड़ा समझा देते हैं। मान लीजिए कि किसी अस्पताल में कोई व्यक्ति भर्ती हुआ है और दो दिन का उसका कमरे का भाड़ा होता है, किराया होता है दस हजार रुपया। तब अस्पताल वाला कहेगा कि दस हजार रुपया हमारा अपना किराया हुआ, अब इसके बाद आप पांच प्रतिशत सरकार का किराया दे दीजिए, मतलब कि पांच प्रतिशत जो सरकार का GST है उसको भरिए और आपको दस हजार के बाद पांच सौ रुपया ज्यादा देना पड़ेगा और अस्पताल को दस हजार रुपए के बदले दस हजार पांच सौ रुपया देना होगा। अब जितना दिन अस्पताल में बीतेगा यह उतना महंगा होता चला जाएगा। इधर एम्स की तरफ से बाकायदा एक नोटिस जारी किया जा चुका है, अपने अपने प्रशासन के लिए अपने एक सूचना दिया गया है और बताया गया है कि प्राइवेट वार्ड में पांच प्रतिशत का GST लागू हो चुका है। मतलब कि अगर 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 आप मेडिकल के क्षेत्र में देश की सबसे प्रतिष्ठित संस्था, सबसे बड़ी संस्था एम्स में इलाज कराते हैं, तब उसके प्राइवेट वार्ड में अगर आपको रखा जाता है तब पांच प्रतिशत GST आपसे वसूला जाएगा। इधर अस्पताल चलाने वाले जो बड़े-बड़े लोग हैं वह सरकार को चिट्ठी लिख रहे हैं और कह रहे हैं कि कृपया करके अस्पतालों को कम से कम GST से बाहर रखिए, कम से कम अस्पतालों को तो छोड़ दीजिए। और उनके कहने का एक मतलब यह भी हो सकता है कि हम लोग तो खुद इतना लूट रहे हैं मरीजों को, अब कम से कम सरकार आप तो रहम कीजिए, आप तो कम से कम पांच प्रतिशत GST हटा दीजिए। मोदी जी ने एक बार कहा था कि आपदा में अवसर ढूंढिए, और अब मोदी जी यहां भी आपदा में अवसर ढूंढ रहे हैं। किसी व्यक्ति की जिंदगी में जब आपदा आएगी तब वह अस्पताल में भर्ती होगा और मोदी जी उसमें अवसर ढूंढ चुके हैं। मतलब कि उस व्यक्ति के लिए भले ही आपदा हो, लेकिन सरकार तो इसमें भी अपना टैक्स ले रही है। बाकी हमें उम्मीद है कि निरहुआ जब भी दिल्ली जाएंगे, नरेंद्र मोदी से उनकी मुलाकात होगी, तब बताएंगे कि अस्पताल वगैरह पे GST लगाने से सरकार ज्यादा कमाई नहीं कर पाएगी, बल्कि अच्छा यह होगा कि दहेज पर GST लगा दिया जाए। और उनका तो बाकायदा गाना है जिसमें हीरोइन के पापा पांच प्रतिशत GST जोड़ के मांगते हैं, और उसके बाद से निरहुआ जब नरेंद्र मोदी को यह बताएंगे तब हमको उम्मीद है कि मोदी जी गंभीरतापूर्वक विचार करेंगे और अगर दहेज पर GST लग गया तब मानकर चलिए कि सरकार का खजाना एकदम फुल हो जाएगा, सरकार को किसी प्रकार की कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं होगी। बाकी अस्पताल के जो नॉन आईसीयू कमरे हैं जिसका भाड़ा पांच हजार रुपया प्रतिदिन है कम से कम या इससे ज्यादा है, तब अब उस पर पांच प्रतिशत GST देने के लिए आप तैयार रहिए, यह लागू हो चुका है। अब अगर अस्पताल में आप या आपका कोई जानने वाला आपका करीबी जाता है तब पांच प्रतिशत GST जोड़कर अस्पताल को देना पड़ेगा। अब आप क्या सोचते हैं, आपका क्या विचार है, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा। बाकी अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए और अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे पीछे खड़े हैं विशाल और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।